Welcome to my channel again. Thanks for watching. तो आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि जैसा मैंने आपको अपनी पिछली वीडियो में बताया था कि हमने अपना बेस बनाया था यहाँ जैसलमेर में, जो कि एक अच्छी खासी सिटी है, लार्ज टूरिस्ट हब भी है। तो मेरे जो Travel का स्टाइल होता है वो हब एंड स्पोक स्टाइल होता है। तो हब मैंने बनाया था इस बार जैसलमेर को, और जैसलमेर से एक दिन की यात्रा में आप दो चीज़ कवर कर सकते हैं। एक है ये तनोट माता मंदिर और दूसरा है ये Longewala पोस्ट। तो तनोट माता मंदिर लगभग दो किलोमीटर दो घंटे की दूरी पे है, माफ़ करेंगे, जैसलमेर मेर से। और थोड़ा सा आप लंबा डे टूर लेंगे तो आप शाम के डेजर्ट होते हुए भी जा सकते हैं। कुछ डेजर्ट आपको रामगढ़ के भी पास मिलता है, जो छोटे रास्ते से जाएंगे तो। हमने हालांकि थोड़ा सा रामगढ़ के पास में डेजर्ट को टच किया था, फिर तनोट माता की मंदिर की दर्शन किए और वहाँ से मैं आ गया था ये Longewala पोस्ट, जहाँ पे कि War Memorial वगैरह भी है, काफ़ी ट्रेंचेज हैं और काफ़ी डिस्प्ले हैं। और ये इलाका पूरा का पूरा डेजर्ट है। जैसा आप देख रहे हैं कि ग्रीनरी का कोई नामो निशान नहीं है, यहाँ पे छोटी मोटी झाड़ियाँ वगैरह मिल जाएगी। और ये जो मेजेंटा कलर की लाइन देख रहे हैं आप यहाँ पे, ये जो है हमारा इंडो पाक बॉर्डर है। इनफैक्ट ये Longewala पोस्ट से इंडो पाक बॉर्डर बेयरली छः से दस किलोमीटर दूर ही है। तो आइए और आगे हम लोग इस यात्रा का आनंद लें और आप भी अपने अनुभवों को हमारे साथ शेयर करें। Thank you, let's go. तो हमारी अब की यात्रा प्रारंभ हो चुकी थी और एज यूजुअल हम अपनी गाड़ी में सफ़र का प्रारंभ कर चुके थे। बच्चे बड़े उत्साहित थे, रेगिस्तान को देख कर के फ़ोटो वगैरह खींच रहे थे। तरह तरह के उनके सवाल आपको बेचैन कर देगी कई बार।
जाती हो उससे सुरता नहीं रहती।
तो राजस्थान की रेगिस्तान की गर्मी से होते हुए और साए साए हवाओं और इस शानदार रेगिस्तान से होते हुए अब हम पहुंच चुके थे Longewala पोस्ट। Longewala पोस्ट के पास एक शानदार सा सर्कल बना हुआ था, जिसके आस पड़ोस में ही सारी चीज़ें थी। और यहाँ आप देखेंगे हमारे कुछ वीर सैनिकों के जो है समाधियाँ और स्मारक बनी हुई है, जो कि आज की जनरेशन को प्रेरित करती हैं।
बड़े ही खूबसूरत थे, वेल मेंटेन थे। राजस्थान की तपिश भरी गर्मी में ये मेंटेन करना कोई छोटी बात नहीं है। यहीं पे आप सामने देखेंगे जो तिरंगा का जो कलर लगा हुआ है वो एक छोटा सा कैफेटेरिया था। और यहाँ पे आप देख सकते हैं पाकिस्तान के कुछ कैप्चर्स किए हुए टैंक, सामने हमारा वज्र वाला टैंक भी था और सुरक्षा के कड़े इंतजाम, काफ़ी सारा सैनिकों सा माहौल यहाँ पे था और काफ़ी सुखद था।
So just been there, and that's the captain and my B S F. Uh, it's a tank, uh, Pakistani tank which was captured, captured, displayed as a trophy. Same sort of things you will see on the other side of the border. That's the wall, and that's uh, another tank, Vajra.
यहाँ बच्चों को मैंने ये सारी टैंक्स दिखाई और उसके बाद हम लोगों ने कुछ सेल्फी भी ली, कुछ फोटोग्राफ्स बाहर में किए और फिर अंदर एंट्रेंस पे जाने के लिए हम निकल पड़े। बच्चे बड़े उत्सुक थे, कभी इतनी नज़दीक से इतने बड़े बड़े टैंक नहीं देखे थे। Like when you see in the movie they are small, in real life like uh, they are almost like a two story high, very big. The barrels almost like a thirty forty foot long barrels, so it's massive, majestic. सामने होने पे ही पता चलता है इनकी फायर पावर कितनी हो सकती है। हम सब तो बस बौने लग रहे थे। फिर हम अंदर की तरफ जो है Longewala युद्ध स्मारक में कुछ और भी चीज़ें हैं जो एक बाउंड्री के अंदर रखी हुई है, एक सेपरेट सा एरिया बना हुआ है। तो वहाँ जाने के लिए थोड़ी सी क्यू थी, थोड़ा कैओटिक भी लग रहा था देख कर के, थोड़ी अच्छी व्यवस्था हो सकती थी क्राउड मैनेजमेंट के लिए, लेकिन ठीक है, ना से हाँ सही, पहले कुछ नहीं था, अब ये हुआ तो ये एक अच्छी पहल थी। मोदी जी के आने के बाद ये और भी खूबसूरत और बृहद आकार में बना दिया गया और काफ़ी सारा डेवलपमेंट वर्क चल रहा है। यहाँ पे जब आप आएंगे तो आपको सभी लोगों को रजिस्टर कराना पड़ेगा, अपना आधार और आईडी वगैरह दिखाना पड़ता है। और ये नोट करते हैं, स्नेहा एज यूजुअल सबसे आगे जाती है, भगवान जाने क्या करेगी आगे जा कर के, बस is very very curious child.
फिर हम आगे बढ़ चले और यहाँ पे काफ़ी सारे सैनिकों की मेमोरियल्स थी, छोटे छोटे जो है गन्स और आर्टिलरी गन्स वगैरह रखे हुए थे। बच्चे काफ़ी उत्सुक थे उनको देखने के लिए, बड़े लोग भी देख रहे थे और उन सब के सामने छोटा छोटा एक इंट्रो का प्लेट लगा हुआ था जो कि काफ़ी अच्छा था। चीज़ें काफ़ी बदल रही हैं मोदी जी की सरकार में। जो हमारे वीरों की कुर्बानियाँ और निशानियाँ हैं वो समाज के सामने दिखाई दे रही है। हमने जो ये सुख चैन की ज़िंदगी आज हम बिता रहे हैं वो बस इन्हीं की कुर्बानियों की वजह से है। सर्विस तो सारे करते हैं, बस service with ultimate sacrifice for the nation बहुत कम लोगों के नसीब में होती है। ये आजकल जो अग्निवीर की प्रथा चली है, अभी जो नया सिस्टम आया है, ये बहुत अच्छा है कि चाहे आप कुछ क्षण के लिए ही सही, कुछ महीनों के लिए ही सही, कुछ साल के लिए ही सही, राष्ट्र के नाम आप अपनी ज़िंदगी को समर्पित कर सकते हैं। साथ ही साथ ये आपकी फिजिकल कैपेसिटी भी बढ़ाएगी, आपकी इंटेलेक्चुअल कैपेसिटी बढ़ाएगी, आपकी सर्वाइवल कैपेसिटी बढ़ाएगी। So in compare to what kind of इसको क्या कहते हैं, क्रिटिसिज्म मोदी गवर्नमेंट को मिली है, मैं इसे अच्छा मानता हूँ और एक पैट्रियोटिज्म की भावना को जगाने में वाकई कार कारगर होंगी। यहाँ जो मैंने यूथ के बीच में उत्साह देखा वो वाकई काबिल तारीफ़ था और फैमिली मेम्बर्स, बच्चे वगैरह सभी आ जा रहे थे, अपनी सेल्फी खिंचवाना चाह रहे थे। एज यूजुअल मैं तो बस फोटोग्राफर बन जाता हूँ जाने के बाद, आप बेयरली ही कहीं मुझे देख पाते हैं। और ये कोई छोटा सा काम नहीं होता, बच्चों को संभालना, वाइफ को गाइड करना, साथ में कोई हो तो उनका भी ख्याल रखना, लेकिन ज़िंदगी यही है, इसी में अच्छा है, इसी में मज़ा है, सबका साथ, सबका विकास, सबकी खुशी, है ना। फिर स्नेहा वो सेल्फी वगैरह कराने के बाद मेरे पास आकर के देखती थी कैसी फ़ोटो आई। और ये बड़ा ही शानदार सा जय जवान की यहाँ पे मूर्ति, इसके पीछे जो है नाइनटीन सेवेंटी वॉर की डिटेल्स है और मार्टियर्स वगैरह की, पदक वगैरह की। साथ ही साथ यहाँ कुछ टैंक्स वगैरह भी रखे हुए हैं इस मैदान में। सामने जो आप देख रहे हैं T fifty four, T seventy tanks भी थी और ये आर्टिलरी गन्स। अब हम फिर आगे चलेंगे।
टैंक और आर्टिलरी गन्स के अलावा भी जो है यहाँ कई स्मारक बने हुए थे वीर बहादुरों के, और कुछ एयरक्राफ्ट भी लगे हुए थे जो लोगों की उत्सुकता की खास वजह भी थी। काफ़ी सारे लोग सामने आ रहे थे और सेल्फी वगैरह खिंचवा रहे थे वहाँ पे आकर के। ख़ास करके ये जहाज़ तो और भी खूबसूरत लग रहा था जो कि मिड एयर हैंग किया गया था इसे, काफ़ी खूबसूरत। और भी एक्सपेंशन की प्लान है, बट धीरे धीरे ये अपना टी सेवेंटी टू टैंक्स लगा हुआ था यहाँ पे। बच्चों के तो बस वारे न्यारे थे, कभी उछल के एक की स्मृतियाँ को देखते, फिर कभी दूसरे पे जाते, फिर पूछते वो कि ये किन की मूर्तियाँ लगी है, फिर मैं उन्हें बोलता कि सामने जा कर के पढ़ाई कर लो। तो ये काफ़ी अच्छा था। ये सारा माहौल चूँकि सुखद भी था लेकिन भीड़ भरा था। नए साल होने की वजह से कुछ ज़्यादा ही लोग थे, क्योंकि छुट्टी का पीरियड था, बच्चों के घूमने और पिकनिक वगैरह मनाने का एक दिन होता है। फिर भी काफ़ी साफ़ सफाई मेंटेन की गई थी। जो सिक्योरिटी पर्सनल थे उनको थोड़ी सी मशक्क़त करनी पड़ती थी ताकि लोग जो असफॉल्टेड जगह है वहीं से चलें, क्योंकि ग्रीन पैच को मेंटेन करना राजस्थान की गर्मी और मरुस्थली में एक काफ़ी बड़ा काम होता है। स्नेहा को तो देख ही रहे हैं, फिर से वो आर्टिलरी गन्स को छुएगी, फोटोजेनिक फोटो खिंचाएगी and then she will come back behind the camera to see how was the picture. तो यही है, कहीं पे बच्चों को इंस्पायर कर जाती है। फिर जब हमने इस जगह को देख लिया तो वीर सिपाहियों के नाम वगैरह पढ़ते हुए देखते हुए हम आगे गए और टैंक्स वगैरह को देखते हुए जब आप गेट के पास जाएंगे तो लेफ्ट हैंड साइड में कुआं है एक छोटा सा, काफ़ी गहरा सा कुआं। लगभग लोग कहते हैं कि डेढ़ सौ फुट से ज़्यादा गहरा है, दो सौ फुट के आसपास में, लेकिन संजोग से उसकी क्लिपिंग मुझसे कहीं मिस हो गई। यहाँ देख ही रहे हैं बच्चों की उत्सुकता। स्नेहा फिर वो टैंक को छू छू करके देखेगी। आ, कुछ मिट्टी वगैरह भी लाई जा रही थी, हमने देखा आ, कहीं दूर से, और आ, उसको ऊपर से रिसर्फेसिंग का कार्य किया जा रहा था।
बच्चे एयरक्राफ्ट को देखने के लिए काफ़ी उत्सुक थे। सभी बच्चों ने कई राउंड में देखा, जैसा कि आप पिक्चर से देख सकते हैं। ये मेरी बड़ी बिटिया जो है फ़ोन लेकर के अपनी ही वीडियो बनाने में हैप्पी थी। उनको भी जो है मिमिक करना अच्छा लगता है कि कैसे वीडियो वगैरह बन रही है। अर्चना जी थोड़ी गर्मी में परेशान हो रही थी, हालांकि न्यू ईयर का टाइम था फिर भी काफ़ी गर्मी थी। स्नेहा कई बार आके पानी पूछ रही थी, संजोग से हम उसके अंदर पानी वगैरह नहीं ले जा सकते थे, तो धीरे धीरे हमने आगे निकलने की तैयारियां शुरू की। राजस्थान की गर्मी में थकावट हो रही थी, बच्चे भी परेशान थे, तो मैंने कहा चलो बाहर चलते हैं। और पास में ही एक कैफ़े बना हुआ था जो कि सैनिकों द्वारा ही संचालित था, लेकिन अफसोस की बात एक बड़े अपॉर्चुनिटी को और एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी को भी मिस कर दिया गया। यहाँ पे मुझे बहुत दुख हुआ ये जान कर के कि चिप्स और कोल्ड ड्रिंक के अलावा कुछ नहीं मिल रहा था। कोल्ड ड्रिंक की जगह पे शायद हमारे देश का अपना जूस होता तो अच्छा होता।
एक खाने की अच्छी रेस्टोरेंट हो सकती थी। यकीन मानिए जितने लोग आ रहे थे, जितनी भीड़ थी, यहाँ कम से कम चार से छः लाख रुपए का सेल पर डे का होता। तो आप समझें कि कितने लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिल जाती। वो शायद सरकार मिस कर रही है और हमारा निवेदन है कि वो कुछ इसके लिए करें। आगे यहाँ कॉर्नर में एक सुवेनियर शॉप था जहाँ हम गए और हमने कुछ परचेजिंग की। तो इस बार मैंने सत्रह सौ की परचेजिंग की यहाँ पे। तो जो भी प्रोसीड होते हैं वो चैरिटी को जाते हैं, जिससे कि आर्मी के घर परिवार को मदद मिलती है। और कुछ परचेजिंग हमारे जो छोटे साले साहब थे, इंजीनियर साहब, उन्होंने किया, श्री नारायण वत्स बाबू ने। और हमारा ये तरीका होता है राष्ट्र को सेवा करने का अपने स्टाइल में। यूँ तो मैं हर महीने कुछ राशि, लगभग ग्यारह सौ की राशि को दान करता हूँ भारत की वीर संस्था में, लेकिन इस बार हमने ये परचेज किया। अब आप देखें कि इसके ठीक अपोजिट अपोजिट एरिया में Longewala युद्ध स्थल है और वो जो बिल्डिंग आपको दिखाई दे रही है वहाँ पे एक छोटा सा म्यूजियम भी है जिसमें काफ़ी सारे मेडल्स वगैरह लगे हुए हैं और काफ़ी हिस्टोरिकल तथ्य वगैरह बताए गए हैं। थोड़ी ही दूर पे एक छोटा अंडरग्राउंड बंकर और कमांड सेंटर है, एक छोटा सा ऑडिटोरियम भी है यहाँ पे, और तो काफ़ी ही सुखद आनंद मिलता है। तो आइए हम सब मिलकर के देखते हैं।
तो आप जैसे ही इस म्यूजियम से बाहर आएंगे, कुछ आपको उस ज़माने की transport vehicle, like a jeep mounted artillery guns, anti tank missiles, कुछ पुराने uh, जो है टैंक, साथ ही साथ आपको पाकिस्तान के के से भी कब्जे में लिए गए कई सारे टैंक्स वगैरह यहाँ पे और आर्टिलरी देखने को मिल जाएंगे, जिसे भारत के लोगों ने एक ट्रॉफी के रूप में ये किया था। यहाँ एक और सुखद बात ये थी कि ये जो बड़े बड़े बबूल के पेड़ लगे हुए थे, ये सारे बबूल के पेड़, इस पे पंछियों की तादाद इतनी ज़्यादा थी पूछिए मत, क्योंकि कॉर्नर में यहाँ एक कैफ़े था तो वहाँ से भी पंछियों को कुछ खाने पीने का सामान मिल जाता था। यहाँ जो आप नीचे देख रहे हैं ये कमांड सेंटर है वॉर टाइम का, और इसमें छोटा सा ऑडिटोरियम भी था जहाँ पे कुछ स्क्रीनिंग हो रही थी और लोग काफ़ी जा रहे थे देखने। ये देखिए कितने खूबसूरत पंछी हैं, बड़ा ही आनंददायक माहौल। अब इन पंछियों के साथ खेलने के बाद हम आगे की तरफ निकल पड़े।
यहाँ भी एक स्मारक बनी हुई थी अपनी भारत सरकार की एम्बलेम के साथ, जो कि सम्राट अशोक के ज़माने से चार सिंह मुख का बना हुआ है, जो कि चारों दिशाओं को रिप्रेजेंट करती है। और यहाँ जो आप गौर करेंगे तो देखेंगे कि रेड कलर की लाख से बनी हुई शहीद सैनिकों की जो है एक छोटी छोटी मतलब क्या कहते हैं कि एम्बलेम या प्लेट्स या प्लाक बनी हुई है लाख से रेड कलर में। जब हमने पता किया तो पता चला कि ये रेड कलर उनके बहे हुए खून खून की कुर्बानी, जान की कुर्बानी, बलिदान को दर्शाती है और इस वजह से उनको रेड कलर में बनाया गया कि देखो हमने अपने खून से सींच करके इस ज़मीन को बचाया है, इस धरती को आबाद रखा है। और जब आप वहाँ जाएंगे it will provoke you a deep thought. As आप यहाँ देख रहे हैं कि ये प्लाक है और बैकग्राउंड में पाकिस्तान के से कैप्चर किए हुए टैंक और उसके ऊपर लहराता हुआ तिरंगा बस आपके सीने को ना छप्पन नहीं एक सौ बारह इंच चौड़ा कर देगा। साइड में कमांड सेंटर के बंकर्स थे। यहाँ पे जो है उन हालात से जुड़े हुए कुछ हिस्ट्री वगैरह है। बैटल ऑफ Longewala, आप समझें कि यही वो जगह थी जहाँ बैटल हो रही थी। ये पीछे आप देख रहे हैं पाकिस्तान के टैंक, अमेरिकन टैंक्स जिनको कब्जा किया गया था, उस ज़माने में सुपीरियर मानी जाती थी, लेकिन भारतीय सेना ने मार के परखच्चे इनको उड़ा दिए थे। और काफ़ी सारे बबूल के पेड़ जिसके नीचे कुछ बैठने के लिए भी बना हुआ था। बच्चे सोवेनियर्स को बिल्कुल आज ही देख लेना <laughs> चाहते थे, काफ़ी उत्सुकता से कि है कि नहीं है, ये मेरा, ये मेरा, वो मेरा करके काफ़ी बांट लेते हैं अपनी चीज़ों को। यहाँ पे फ्लैग के कलर में काफ़ी अच्छे से कपड़े वगैरह लगे हुए थे, तो बच्चों वगैरह ने सेल्फी वगैरह खिंचवाई। बड़े उत्सुक थे वो, हर इंच को मतलब वो देख लेना चाहते थे, सीख लेना चाहते थे, पता कर लेना चाहते थे। यहाँ कैफ़े में थोड़ी चाय वगैरह हमने पी। फिर नीचे जो है बंकर वगैरह बने हुए थे। यहाँ पे कुछ आर्म्स डिपो वगैरह जैसे होते हैं उनको डिपिक्ट करता हुआ जगह बना हुआ था। तो बच्चों ने यहाँ आके सेल्फी ली, कुछ नकली गन्स वगैरह बने हुए थे तो उनके साथ उन लोगों ने खेला।
और फिर हम आगे की तरफ बढ़ चले। मैंने नॉइज़ की वजह से साउंड को मिटा दिया था, तो मुझे नहीं लगता कि ये काफ़ी अच्छा आइडिया था, क्योंकि वॉइस ओवर सिर्फ अब मेरा हो रहा है, वो नेचुरल साउंड रहती तो अच्छा होता, लेकिन अब अफसोस करने से थोड़ा फ़ायदा नहीं। आगे मैं ख्याल रखूँगा कि उन नेचुरल साउंड्स को भी रखूँ। खैर, अब ये देखें कि यहाँ से जा रहे हैं हम, जो आपके ओवरग्राउंड बंकर्स हैं और साथ ही साथ जो पुराने ज़माने के ट्रेंचेज हैं वो हम देखेंगे। और काफ़ी अच्छे से समझाया गया है कि एक एक जो ये बॉर्डर पोस्ट होती है तो एक बॉर्डर पोस्ट सौ मीटर को कवर करती है, ये मैंने यहाँ पे बोला हुआ था।
तो सेक्शन डिफेंड पोस्ट तीन से चार बंकरों में दस इन्फेंट्री जवानों का सेक्शन द्वारा लिया गया डिफेंस, जो आपस में कम्युनिकेशन ट्रेंच की मदद से जुड़े होते हैं, को सेक्शन डिफेंस पोस्ट कहा जाता है।
और देखिए यहाँ लिखा हुआ भी है कि ये सौ मीटर को कवर करती है, फिर दूसरा पोस्ट आता है तो तो एक पोस्ट से दूसरे पोस्ट के बीच में सौ मीटर की दूरी होती है।
एक ज़मीन पर सौ मीटर का मोर्चा लेता है, उसका नेतृत्व सेक्शन कमांडर द्वारा किया जाता है।
ये सौ मीटर इसलिए बनाया गया था कि तब के ज़माने में जो इफ़ेक्टिव फायरिंग रेंज होती थी सौ से चार सौ मीटर की ही होती थी उस ज़माने की गन्स को।
इसी वाले पोस्ट पर जगजीत सिंह की वीरगति को प्राप्त हुए थे।
ये जो आप देख रहे हैं ना, जिसमें लोहे की
तो हम लोग तनोट माता का एक बनाएंगे, एक यहाँ की बनाएंगे।
चादरें लगी हुई है, तो वो जो उस ज़माने की सिक्सटी फाइव सेवेंटी वन की ट्रेंचेस थी उसके लिए।
तो ये बंकर से ऐसे देखिए,
और ये जो है कि आपको बॉर्डर पोस्ट है जिसमें कि सैनिक रहा करते थे।
देखा ऐसे लोग होते हैं।
तो समझिए कि कितना दुर्गम उनका रहना होता होगा ऐसे रेगिस्तान में।
बाहर भी चलते चलो, बाहर भी चलते चलो, लोगों के आने जाने की जगह चाहिए बेटा। आ जाओ।
वहाँ से तीन जवान मोर्चा
निकलन दे।
पापा बंकर क्या होता है?
क्या? हाँ, उस उसके अंदर घुस के आओ, उसके बाद देख के आओ।
छोटा सा ये।
हम्म
यहाँ आगे भी है, एक दो बंकर बोल रहे हैं।
हम्म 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 बस हम लोग आगे नहीं जाएंगे, इस जीप के पास से लौट जाएंगे अब। हाँ देखो ट्रेंच में कैसे आते हैं, इसको बोलते हैं ट्रेंचेज। ये ट्रेंचेज भर गए हैं। हाँ यहाँ, हाँ यहाँ सूबेदार रतन सिंह ना, ये एक बंकर से दूसरे बंकर में इधर से जाते थे और जा कर के वो सामान लेकर के आते थे। तुम अपने मामा को बोलो थोड़ा हट जाए, रास्ते से हट जाए। और मामा।
तो ये रियल के मैदान है जहाँ पे युद्ध हुई थी, जहाँ हमारे वीर सैनिकों की शहादत हुई थी। आप उस ज़मीन पे खड़े हैं और देख ही सकते हैं कि बस माइल्स एंड माइल्स सिर्फ बालू और बालू है। ऐसे में सर्वाइवल कितना मुश्किल रहा होगा, क्या गर्मी रही होगी, क्या परेशानी रही होगी, और वो भी तब के ज़माने में जब उतनी सुविधा नहीं थी। खैर, अब हमारा वापस जाने का टाइम हो गया था, शाम भी हो रही थी और फिर हम आ, हमें दूर तक चल के जाना भी था जो है जैसलमेर, साथ में थोड़ी और भी डेजर्ट देखनी थी, तो हमने वापसी का रुख किया।
फ्रेंड्स, अभी हम लोग आ गए हैं मेल और बीकानेर, और हम अभी पहाड़ पे चढ़ रहे हैं, देख सकते हैं आप लोग।
जैसलमेर।
और मैं आपको भी दिखाती हूँ।
सूरज भगवान अपने घर जाने की तैयारी में हैं।
सूरज भगवान अपनी घर जाने,
सूरज भगवान अपनी ड्यूटी, उनकी ड्यूटी खत्म होने वाली है।
सात आठ मिनट है,
सूरज भगवान।
सूरज भगवान की ड्यूटी खत्म होने वाली है फ्रेंड्स।
बढ़िया।
तो फ्रेंड्स, अब सूरज भगवान की ड्यूटी खत्म हो चुकी है, इसीलिए वो अपने घर जा रही है। पप्पी नहीं, वो फॉक्स था। तो तो अभी फ्रेंड्स।
ऐसे खड़ा करके। हेलो फ्रेंड्स, अभी जो है हम लोग।
बड़ा होता है नहीं।